आइए मित्रों, आज आपको एक सौ बासठ वर्ष पुरानी छोटी सी कहानी सुनाता हूं। भारत की माई बाप सरकार ईस्ट इंडिया कंपनी ने स्वयं भारतीय रेल व्यवहार में रुचि नहीं रखते ये क्षेत्र खाजगी क्षेत्र के लिए खुला छोड़ दिया था। उसी विभाग की ये बात है, जिसके कारण सन 1844 में जीआईपी यानी great India Peninsula railway company अस्तित्व में आई, जिसका डायरेक्टर जेपी कैनेडी थे। जी हाँ मित्रों, हमारी विभाग की शकुंतला ट्रेन भी उन्हीं की देन है। इस कंपनी के एकमात्र डायरेक्टर जमशेद जी जीजी भाई थे। जीआईपी की मुंबई थाना रेलवे लाइन की पसंदगी जेपी कैनेडी को पसंद न होने से उन्होंने वह कंपनी छोड़ते BB and CI Bombay Baroda and Central India company का गठन किया। उन्हें दूरदृष्टि प्राप्त थी कि मुंबई से सूरत बड़ौदा लाइन अधिक फायदेमंद रहेगी। मुख्यतः गुजरात का कपास मुंबई की मिलों को कार्यान्वित रखेगा, ये उनकी सोच थी। बड़ौदा के महाराजा खंडेराव गायकवाड़ जानते थे अगर रेलवे लाइन नैरो गेज की बजाय मीटर गेज या ब्रॉड गेज में बनाई जाए तो खर्च तो अधिक आएगा ही और कमाई भी तगड़ी होगी, और तगड़ी कमाई पर अंग्रेजों की वक्र दृष्टि अवश्य होगी। लिहाजा उन्होंने सामान्य गति की नैरो गेज पर ही अपना ध्यान केंद्रित करते दिनांक 8 फरवरी सन अठारह सौ बासठ में डभोई से मियागाम रेलवे की शुरुआत की। और आप ताज्जुब करेंगे, उस ट्रेन में रेलवे इंजन की बजाय बैल जोड़ी लगाई गई जो ट्रेन को खींच ले जाती थी। ये समाचार इंग्लैंड के अखबारों तक में छपे। इस ऑक्स ट्रेन की महत्तम वेग मर्यादा लगभग प्रति घंटा 5 किलोमीटर थी। इसे एनिमल पावर ट्रेन भी कहा गया।
फिर तो महाराजा खंडेराव गायकवाड़ ने 23 नैरोगेज लाइन का विकास करते वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापित किया तथा बाद में रुपए सात हजार के भाव से सन अठारह में स्टीम इंजन खरीदा। 1 अगस्त सन उन्नीस में भारत सरकार ने गायकवाड़ स्टेट रेलवे की मालकी अपने हस्तक ले ली। तो मित्रों, आपको अल्प से शब्दों में गुजरात के नैरोगेज रेलवे की कहानी सुनाई। आशा है आपको जरूर पसंद आई होगी।